तो दोस्तों आज के इस video में बात करेंगे, एक्चुअली ये मैं video एक डिमांड बेस्ड video बना रहा हूँ, कमेंट आया था मेरे पास, उसी बेस पे मैं video बना रहा हूँ। और आपकी भी कोई क्वेरी है या कुछ क्वेश्चन है और अभी तक अगर वो video नहीं बना है और मुझे लगता है कि हाँ उस पर video बना सकते हो तो मैं ज़रूर video बनाऊंगा। वैसे मैंने ऑलमोस्ट बहुत सारा कुछ कवर कर दिया है इस चैनल पे। तो आज के इस video में बात करेंगे, अगर आप किसी कंपनी से कॉन्ड हुए हो या terminate हुए हो या फायर हुए हो किसी भी कंपनी से, तो क्या हो सकता है government job में आपको प्रॉब्लम हो या government job में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि कुछ टाइम बाद क्या होता है कि लोग private sector से थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं, इस वजह से वो गवर्नमेंट सेक्टर की प्रिपरेशन करते हैं और उनका वहाँ पे हो जाता है। और कई बार होता है कि उनको कंपनी से termination भी मिले हुए होते हैं। तो उस केस में होता क्या है, देखो गवर्नमेंट कभी भी, आपको मैं एक सिंपल और छोटे video में बताता हूँ कि गवर्नमेंट कभी भी आपके private sector का डेटा नहीं मांगती है। हाँ, अगर उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है तो। अब जैसे कई कंपनीज में क्या होता है, चाहे आप किसी सिक्योरिटी कंपनी में काम कर रहे हो, आपको गवर्नमेंट में सिक्योरिटी की जॉब मिल रही है, तो वो एक्सपीरियंस आपका वहाँ पे काउंट होगा। मैं उसकी यहाँ पे बात नहीं कर रहा हूँ। अगर गवर्नमेंट सेक्टर ने किसी भी तरीके का एक्सपीरियंस अगर मांगा हुआ है, मैं उससे अलग बात कर रहा हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि जितनी भी कंपनीज होती हैं, चाहे वो MNC कंपनी हो, चाहे एक स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन हो, और उसमें करने के बाद आपको किसी कंपनी ने फायर कर दिया या terminate कर दिया और आपको government job मिल रही है, तो उसका private sector से गवर्नमेंट सेक्टर का कोई भी लेना देना नहीं होता है। और ना कभी आपका वो एक्सपीरियंस जाके वहाँ चेक करते हैं, ना तो आपका कोई गैप ईयर्स का पंगा होता है। आपको पाँच साल बाद government job मिल रही है, आपको दस साल बाद government job मिल रही है, आपको पंद्रह साल बाद government job मिल रही है, और अब दस कंपनी से terminate हुए हो, पाँच से हुए हो, दो से हुए हो, तो termination का या अब्सकॉन्डिंग का कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है government job के लिए। तो अगर ये आपके मन में डाउट है कि हो सकता है आपको किसी कंपनी ने terminate किया और आपको government job नहीं मिलेगी, ऐसा कुछ भी नहीं हो, होता है। बट आपके ऊपर कोई एक लीगल एक्शन नहीं होना चाहिए, आ, कोई भी आपके पास आ, कोई एफआईआर वगैरह नहीं होनी चाहिए, कोई केस फाइल नहीं हुई आपके ऊपर, तो वो सारी चीज़ों के लिए गवर्नमेंट में प्रॉब्लम होती है जब भी कभी background verification होता है। तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए अगर आपको government job करनी है। बाकी गवर्नमेंट को private sector से कोई भी मतलब नहीं होता। पिछले आपने कितनी कंपनी छोड़ी है, कितनी नहीं छोड़ी, कितना गैप ईयर्स है, कहाँ से terminate हुए हो, नो मैटर। अगर आपको government job मिल रही है और उस government job के लिए आपकी क्राइटेरिया फुल हो रही है, फिलअप हो रही हैं, पूरी हो रही हैं, तो आपको government job आसानी से मिल जाती है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.